नमस्कार दोस्तों हमने देखा है कि पिछले कुछ समय में बहुत सारे लोगों ने अपनी जाने गवाई क्योंकि उन्हें समय पर ऑक्सिजन नहीं पहुँच पाई अगर इन लोगों को समय पर ऑक्सिजन पहुँचती तो शाहिद इस बच सकते थे इसी बात को जहन में रखते हुए मैंने बहुत ही बड़ी संख्या में oxygen concentrators आपके शहर में पहुचानी के कुशिश की है दिल्ली में सबसे ज़्यादा केसस हम लोगों के पास आए और सबसे ज़्यादा लोग हमने दिल्ली में खोई जिन लोगों ने मुझे प्रोश किया था इसलिए आपके शहर में एक नंबर हम लोग अप्लब्द कर रहे हैं जिस पर अगर आप कॉल करेंगे अब टुम तो हमारी कंपई से कोई न कोई आकर आपको यह ऑकशिजन कांसेंटार आपके घर पर देखर जाएगा यह सेवा एकदम निशुलख है एकदम फ्री है जब ही भी आपकी जो जरूरत है oxygen concentrator की पूरी हो जाए तो आप इसे please वापस कर दे ताकि ये किसी और की जान बचाने में काम आ सके मेरी सूच charity foundation और तुष्टी foundation की तरफ से हमारी छोटी सी भेंट आपके शेहर के लिए वो कहते हैं न जो जरूरत में साथ में खड़ा वही सबसे बड़ा नमस्कार आपसे एक छोटा सा किस्सा शेयर करना चाहता हूँ करीबन कल रात को धाई तीन बज़े तक मैं किसी को बैट दिलाने कोशिश करना था हम उनको बैट दिला पाए और उसके बाद उसकी स्ट्रगल हुई वेंटिलेटर के लिए फिर रात को साड़े पांच-छे बज़े सुबह हम लोग उसको वेंटिलेटर भी दिला पाए और फिर वो बिश्यन नहीं रहा फिर हमारी जंग शुरू ही उसका अंतिम संसकार करने के लिए जगा नहीं मिल रही है उनके पास पैसे नहीं है उनका अंतिम संसकार का भी अरेंज़ रट कर दिया लेकिन मेरे जहन में एक चीज आई कि आज देश का हर एक इनसान जाहे हो बड़ा हो वरीब हो उसकी जंग शुरू होती है अपने घर से एक ऑक्सिजन सिलिंडर के लिए फिर ऑक्सिजन सिलिंडर से ऑक्सिजन बेड के लिए वहां से आईस्यू के लिए और वहां से वेंट करने के लिए हम लोग बहुत लोग के मदद कर रहे हैं लेकिन फिर भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो हम तक नहीं पहुंच पाते हैं मैं आज सभी सरकारों से हाथ जोड़ करें बिंती करता हूँ कि आप एक ऐसा लौज जल से जल निकालें कि कोई भी क्रेमेटोरियम कोई भी शम्शानगार यहां जहां पर उनका अंतिम संसकार यहां अंतिम राइट्स होते हैं उसका खर्चा ना लगे करीवन 3 से 3,500 हजार लोग हम लोग हर रोज खो रहे हैं और अन तिमwegen राइट एक ऐसान की कराने का खर्चा करेवन 15 से 20 वहां आता है तो करीवन 6 से 7 करोड़ रुभे का खर्चा है देशमर्कें अंदर कम सब से कम सब लोगों का जितना आज लोग हम लोग खो रहे हैं उनका अंतिम जात्रा अगर सरकार ये खर्चा उठाए तो मुझे लगता है कि बहुत सारी परिवार जिनकी आखरी जो शम्शान जात्रा है वो सही नहीं हो रही या उनके पास पैसे नहीं है मेंज नहीं है वो अराम से अपने परिवार वालों को इस अंतिम जात्रा पर ले जावाएंगे वो बोलते हैं रहें कि जो मुसीबत में साथ में खड़ा वोई सबसे बड़ा तो यह समय आ गया है कि और समय ना व्यर्थ करते हुए जल से जल आ गया है और एक ऐसा लौ पास करेंगी देश भर में जितने किरमेटोरियम से हैं जितनी शमशान घाट से हैं जहां पर भी लोगों को अपने अंतिम जात्रा के लिए कोई भी किराकरम करना है वो एकदम फ्री अफ कॉस्ट हो वहाँ पर इतनी लखड़ियां भर दें इतना सब समान भर देंगी किसी को कोई जरूरत नहीं पड़ती फर्क नहीं पड़ता कि ओफोर्ड करता है नहीं करता लेकिन मुझे लगता है कि इस समय हम लोगों को ये करना बहुत ज़्यादा जरूरी है एक देश के अंदर एक वापस विश्वास जगाने के लिए उनको बताने के लिए कि हम आपके साथ ख़़ेगे आशा करता हूँ कि आप जल्द से जल्द इसके बारे में सोचेंगे और जितनी आवाजें हैं वो इसके बारे में जरूर उठाएंगी ताकि लोगों को अपनी अंतिम यात्रा जो है उसके अंदर आपका साथ में सब्सक्राइब धन्यवाद